और कुछ जो एहम कदम उठाए गए हैं वो मैं आपके साथ साजा करना चाहूँगा ये देखने में आया है कि केंदर सरकार ने जितनी ऑक्सीजन हम लोगों को एलोट की है हमें एलोकेशन की है वो भी उसको भी हमें रिसीव करने में परिशानी इसलिए हो रही है कि टैंकरों की बहुत कमी है चारो तरफ टैंकरों की कमी है ऑक्सीजन तो फिर भी दर दर मिल जाती है लेकिन टैंकरों की बहुत कमी है तो दिल्ली सरकार ने बैंककोक से 18 टेंकर इंपोर्ट करने का निर्ने लिया है, ये टेंकर कल से आने चालू हो जाएंगे और केंदर सरकार से हमने इसके लिए एर फोर्स के प्लेंज देने के लिए रिक्वेस्ट किया, उनका काफी सकारात्मक रवया रहा है, बात्चीत चल रही है और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि बाचित सफल रहेगी केंदर सरकार का भी पूरा सहयोग मिल रहा है इसमें तो अगर 18 टेंकर बैंककॉक से कल से आने चालू हो जाएंगे वो 18 टेंकर आ जाते हैं तो जो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने की परेशानी आ रही थी वो परेशानी दूर हो जाएगी और हमें अपनी पूरी ऑक्सीजन मिलने चालू हो जाएगी दूसरी की फ्रांस से हम लोग 21 ऑक्सीजन के प्लांट इंपोर्ट कर रहे हैं रेडी टू यूज प्लांट्स हैं ये और तुरंत इनका इस्तेमाल शुरू किया जा सकता है इस से दूसरेगी इनको 21 ऑक्सीजन के प्लांट को अलग अलग अस्पतालों में लगा देंगे तो उन अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी दूर करने में हम लोगों को मदद मिलेगी पिछले चार पांच दिन में मैंने देश के कई उड्योग पतियों को चिठ्धी लिखी थी लोगों के ओफर आए हैं, उन सब के साथ बाच्ची चल रही है, बहुत सारी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं बड़ी तेजी के साथ, उन में से कई लोग मदद कर रहे हैं, बस उन्हों ने एक मुस्त ली लोगों ने एक ही शर्त रखिया कि हम अपना नाम नहीं बताना चाहत हम आपकी वैसी मदद करेंगे, ये तो और भी बड़ा बडपन है, हमारे कहते हैं ना कि जब आदमी किसी की मदद करे तो दाएं हाथ से मदद करे तो बाएं हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए कि उसने मदद की है, इस एटिट्यूड के साथ हमारे सब लोग मदद कर रहे हैं, मैं उन सारी सरकारों का, सभी मुख्यमंत्रियों का, सभी उद्योगपतियों का, सभी समाज सेवी संस्थाओं का, सभी धार्मिक संस्थाओं का, जो बड़ चड़के दिली के लोगों की और दिली सरकार की इस ताएं मदद कर रहे हैं, उन सब का शुक्रिया आदा करना जाता हूँ अभी जो मैंने अनॉंसमेंट्स की इसमें भी बहुत सारे लोगों का सही हो गया इतने कम समय में ये तभी सभल सभी संभव हो पाया कि कई लोगों ने इसमें मदद की तभी हम ये टैंकर बैंककॉक से मंगा पा रहे हैं फ्रांस से ऑक्सीजन के प्लांट्स मंगा पा रहे हैं पिछले हफते हमने देखा तीन दिन ऐसे थे ब्रिस्पतवार शुक्रवार और शनीवार जब दिल्ली में अस्पतालों में बहुत जादा अफरा तफरी हो गई थी यहां ऑक्सीजन खतम होने वाली है वहां ऑक्सीजन खतम होने वाली है मैं भी काफी घबरा ग खतम होने वाली है उसको तुरंट कही न कहीं से इंतिजाम करके हम लोग oxygen भिजवाते थे लेकिन उसके बाद से स्थिती में काफी सुधार हुआ है पिछले दो दिन में आप देखेंगे कि इस किसम के SOS messages अस्पतालों के मैं यह नहीं कह रहा बिल्कुल नहीं आ रहे अभी भी ऐसी पिछले दो-तिन दिन में अब नहीं है और इसके लिए दिल्ली सरकार और केंदर सरकार की टीम्स ने बैठ के दोनों के अफसरों के टीम्स ने बैठ के बहुत महनत किये हैं कई सारे इशूज थे इसके transportation को लेके और वो बहुत सारे इशूज थे जो सौट आउट किये गए हैं मैं केंदर सरकार के उन सभी अधिकारियों का और केंदर सरकार का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाता हूँ जोनों ने इन कठिन घड़ी में हम लोगों का सहयोग किया और आज सुबह केंदर सरकार ने दिल्ली को केंदर सरकार भी इंपोर्ट क कर रही है कई सारी tankers, दिल्ली के लिए पांच अलग से tanker केंदर सरकार ने हमें धी हैं, उसके लिए भी मैं केंदर सरकार का शुक्रियादा करना चाहता हूँ, अगले एक महीने के अंदर दिल्ली में हम 44 oxygen के plants लगाने जा रहे हैं, 44, इसमें 8 plants केंदर सरकार लगा रही है, वो कुछ बीच में डीले हो गया था, जो भी कारन रहे, लेकिन अब उमीद है कि 30 अपरिल तक ये शायद 8 plants लगके तयार हो जाएंगे, और 36 plants oxygen के दिल्ली सरकार लगा रही है, जिसमें से मैंने बताया जैसे आपको 21 plants फ्रांस से आ रहे हैं, और बाकी 15 plants हमारे देश के हैं, तो 36 oxygen के plants अगले एक महिने के अंदर दिल्ली सरकार लगा रही है, इन 44 plants को अलग-अलग अस्पतालों में जब लगाया जाएगा तो उससे oxygen की supply काफी improve होगी, एक ये देखने में आ रहा है कि ये वाली जो wave आई है, ये ज्यादा खतरनाक है, एक तो फैल ज्यादा रही है, पर जितने फोन आते हैं, सर कहीं से ICU के bed के इंतिजाम कर दीजे, कहीं से ICU के bed का इंतिजाम कर दीजे, और पूरी कोशिश करने के बावजोदित समय, अस्पताल overloaded है, हर अस्पताल capacity से ज़्यादा काम कर रहा है, बेड भरे हुए है, ICU beds भरे हुए है, तो ICU beds को बहुत बड़ जैसी बनके तयार हुए, जैसी हमने announce किया, तीन घंटे के अंदर 500 के 500 bed भर गए, केवल तीन घंटे के अंदर, इतने serious मरीज घूम रहे हैं, जो इलाज ढून रहे हैं, तो अभी हम 500 ICU beds, आज सुबह सुबह मैं मुआइना करके आया हूँ, जी टी बी hospital के सामने एक रामलिला मैदान है, वहाँ पे हम 500 ICU beds तयार कर रहे हैं, LNJP hospital के सामने अपना जो में रामलिला मैदान है, वहाँ भी हम 500 ICU beds तयार कर रहे हैं, और राधा सौमी सत्संग में हम 200 ICU beds तयार कर रहे हैं, तो ये 1200 ICU beds गंभीर मरीजों की डेखवाल के लिए, ये 1200 ICU beds 10 मई तक बनके तयार हो ज रगता है कि लोगों को भी बहुत रहात मिलेगी और पूरे सिस्टम को बहुत रहात मिलेगी जो भी पूरी तरह से स्ट्रेच हो गया है तो हम लगे हुए हैं 24 घंटे लगे हुए हैं सब के साथ मिलके काम कर रहे हैं सारी सरकारों के साथ सारे देश में राज्य सरकारों के वो द्योग पतियों के साथ सब के साथ मिलके काम कर रहे हैं सब का सहयोग मिल रहा है और मेरी यही एक उमीद है कि अगर हम सब मिलके काम करेंगे तो कोई कारण नहीं है कि हम इस पर जीत नहीं पा सकते